हेलो बच्चों, गुड आफ्टरनून। आज नया चैप्टर शुरू करते हैं बेटा, thermodynamics. फर्स्ट पार्ट है ये, मैं आपको पूरा पूरा लेसन करवाऊंगा thermodynamics. तो बेटा क्या होता है thermodynamics? Thermodynamics का मतलब होता है हीट चेंजेस। इस सारे चैप्टर में बेटा हम स्टडी करेंगे कि हीट चेंज कैसे होती है। थर्मो मीन्स हीट और डायनेमिक्स मीन्स चेंजेस। अब ये thermodynamics बेटा कहाँ से स्टार्ट होती है? सिस्टम प्लस सराउंडिंग, बस यहाँ से अपनी thermodynamics स्टार्ट होती है। और ये सिस्टम और सराउंडिंग है, ये मिलकर के बेटा यूनिवर्स बनाते हैं। अब जितना भी सारा इस thermodynamics में फोकस होगा बेटा, वो होगा सिस्टम के ऊपर। तो हमें सबसे पहले ये समझना होगा कि ये सिस्टम क्या चीज़ है। बेटा ये जो सिस्टम है ये एक ऐसा पार्ट है यूनिवर्स का which is the under investigation. अब ये अंडर ऑफ अंडर इन्वेस्टिगेशन क्या है? ये एक स्मॉल पार्ट है, छोटा सा पार्ट है, पार्ट है जिसको कि हम ऑब्जर्व करते हैं। जैसे बेटा आप खाना खाने जाते हो ना, खाने की टेबल पे बैठते हो, तो आपका इस टाइम जो है वो पूरा फोकस किस पे होता है? खाने पे होता है, भाई क्या चीज़ बनी हुई है, that is system. और बाकी का जो रेस्ट पार्ट है बेटा वो सराउंडिंग। तो किसी भी सिस्टम के लिए या thermodynamics के लिए सिस्टम और सराउंडिंग दोनों का होना बहुत ज़रूरी है। और बच्चे क्या सराउंडिंग क्या है बेटा? जो रेस्ट पार्ट है, मतलब जो सिस्टम के अलावा जो पार्ट बच जाता है बेटा वो सराउंडिंग है। अब होता क्या है बेटा, इस सिस्टम और सराउंडिंग के बीच में एक बाउंड्री होती है, ठीक है। और ये बाउंड्री जो है ना दो तरीके की होती है, या तो डायाथर्मिक, डायाथर्मिक सिंपल सी है बेटा। डायाथर्मिक क्या हुआ, इसको हम शॉर्टकट में बेटा और दूसरे नाम से हम बोलते हैं कंडक्टिंग। तो आपने पढ़ा होगा कि ये कंडक्टिंग क्या होता है। कंडक्टिंग वो होता है जिसमें हीट फ्लो हो जाए, सिंपल सी बात है, हीट फ्लो हो जाए। तो यहाँ हम thermodynamics में हम बोलेंगे कि हीट चेंजेस हो सकती है इसमें। और दूसरी जो वॉल होती है बेटा, ये फर्स्ट ये आएगी, सेकंड जो होती है इसको हम बोलते हैं एडियाबैटिक। ये है एडियाबैटिक। और इस एडियाबैटिक में क्या होगा, इस फर्स्ट में क्या है बेटा, डायथर्मिक में हीट फ्लो करती है, आपको पता तो हीट चेंज करेगी। कब तक चेंज करेगी? जब तक दोनों का टेम्परेचर या हीट जो है वो सेम ना हो जाए। और एडियाबैटिक क्या है, एडियाबैटिक में हीट जो है वो कभी ट्रांसफ़र बिल्कुल भी नहीं होगी, इसमें ट्रांसफ़र ऑफ हीट नहीं होती है, नो ट्रांसफ़र ऑफ हीट।
मतलब बोले तो डेल्टा क्यू इसमें ज़ीरो आता है, डेल्टा क्यू है चेंज इन हीट जो है वो ज़ीरो है। ये छोटी छोटी टर्म्स हैं, ये सारे हम धीरे धीरे पढ़ेंगे। अब आगे बात करते हैं बेटा types of system. Types of system तो ये जनरली बेटा सिंपल सी बात है, ये थ्री टाइप्स का है। First one is open system, second होता है बेटा क्लोज सिस्टम, और थर्ड होता है आइसोलेटेड सिस्टम। इनमें ज़्यादा टाइम लगाऊंगा इनमें, ये तो बेटा सिंपल सी बातें हैं। ओपन सिस्टम जो है, ये ओपन सिस्टम क्या होता है बेटा, इसमें आपने याद रखना है जिसमें मास एंड एनर्जी, बेटा मास और एनर्जी जो है वो चेंज हो जाए, ठीक है, जिसमें मास भी चेंज हो जाए एनर्जी भी चेंज हो जाए। जैसे फॉर एग्जांपल के लिए मैं आपको बताता हूँ, आपने ये एक कंटेनर में, किसी कंटेनर में आपने कोई लिक्विड लिया, जैसे मान लो आप चाय पीते हो, आपने ये चाय ले ली, ठीक है, कप आपने अपना चाय का टेबल पे रख दिया, उसको ढका नहीं, ओपन रहा, खुला रहा वो, उसमें क्या होगा, थोड़ी देर के बाद आप क्या देखोगे, वो चाय भी ठंडी हो जाएगी और जो उसमें से इवेपोरेशन थी, वेपर थे, वो भी चले जाएंगे ऊपर। तो it means क्या होगा, मास भी चेंज हो जाएगा और एनर्जी भी चेंज हो जाएगी इसमें। दूसरी बात लेते हैं बेटा क्लोज सिस्टम है। इस क्लोज सिस्टम में क्या होगा, एनर्जी तो चेंज हो जाएगी लेकिन मास चेंज नहीं होगा। इसमें क्या करेंगे, इसमें हम क्या करेंगे, इसको ढक देंगे यहाँ से, तो इसमें तो मास तो चेंज नहीं होगा लेकिन एनर्जी जो है वो ये थोड़ी देर के बाद फिर ठंडी हो जाएगी, एनर्जी जो है वो चेंज हो जाएगी। This is example of the close system. अब आता है बेटा आइसोलेटेड सिस्टम। इसमें मास और एनर्जी इन दोनों में कोई भी चेंजेस नहीं आएगी, उसको हम बेटा आइसोलेटेड सिस्टम बोलते हैं। जैसे आप टी को, चाय को आप थर्मस फ्लास्क में डाल दो, वो काफ़ी देर तक जो है वो गर्म ही रहेगी, जब गर्म रहेगी एनर्जी चेंज नहीं हुई तो मास चेंज होने का मतलब ही नहीं। ये हमारे पास बेटा सिंपल सी बातें थी, थ्री टाइप्स के अपने सिस्टम थे। अब बारी आती है वेरी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज ऑफ, ये जो प्रॉपर्टीज हैं बेटा, ये थर्मोडायनेमिक्स प्रॉपर्टीज हैं, ये मेनली टू टाइप्स की आती हैं। First one is extensive property, ठीक है बेटा। अब हम सबसे पहले एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी को हम पढ़ेंगे। मैं आपको एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी के बारे में बताता हूँ, बहुत सिंपल है और बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। ये एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी वो प्रॉपर्टी होती है which depends upon अमाउंट ऑफ मैटर, इसके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे। अमाउंट ऑफ मैटर या साइज ऑफ सिस्टम, या तो बेटा ये डिपेंड करेगी अमाउंट ऑफ मैटर के ऊपर या सिस्टम के साइज के ऊपर, इन चीज़ों के ऊपर डिपेंड करेंगे। जैसे एग्जांपल है mass, volume, force, heat capacity, ये सारी चीज़ें जो हैं ये बेटा ये these all are the examples of extensive property. अब देखो ना, मास है, ये तो मास है, वॉल्यूम है, ये तो बेटा डिपेंड करेंगे अमाउंट ऑफ मैटर के ऊपर। जैसे हम गिलास में पानी ले रहे हैं, दूसरी साइड में हम बकेट में पानी ले रहे हैं, तीसरी साइड हमने वो पूरी टैंक भर दिया पानी से, तो ये क्या है, ये अमाउंट ऑफ मैटर के ऊपर डिपेंड कर रहे हैं। वॉल्यूम है, बाल्टी में है पानी तो इसका मतलब वॉल्यूम ज़्यादा होगा, गिलास में है कम होगा, तो ये अमाउंट ऑफ मैटर इसके ऊपर डिपेंड करते हैं। साइज़ के ऊपर भी डिपेंड कर रहे हैं, टैंकी का साइज़ है, बाल्टी का साइज़ है बेटा, बकेट का, ये सारे अलग अलग हैं। अब आप तो देख रहे होंगे हीट कैपेसिटी क्या है। हीट कैपेसिटी होती है बेटा amount of heat required to raise the temperature of the system through one degree Celsius, एक डिग्री सेल्सियस तक, ये भी अमाउंट है, अमाउंट ऑफ हीट रिक्वायर्ड, ठीक है। तो ये थी बेटा एक्सटेंसिव प्रॉपर्टीज। अब सेकंड आती है इंटेंसिव प्रॉपर्टी। ये इंटेंसिव प्रॉपर्टी है। अब अगर हम इंटेंसिव प्रॉपर्टी की बात करते हैं तो वही डेफिनेशन अगर हम लिखेंगे तो डेफिनेशन हम ये लिखेंगे कि which does not depends upon the, do not depend upon amount of matter और साइज। एग्जाम्पल है जैसे डिपेंड नहीं करती बेटा डेंसिटी। डेंसिटी देखो बेटा, पानी है, ये डेंसिटी कभी भी अमाउंट पे डिपेंड नहीं करती है। पानी थोड़ा हो ज़्यादा हो डेंसिटी तो बेटा उतनी रहेगी, ये इंडिपेंडेंट होती है। याद करने का तरीका intensity I N independent I N independent होती है और वो डिपेंडेंट होती है, भूलना नहीं आपने। डेंसिटी आ गई, किसी चीज़ का म्यू रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आ गया जो आपने टेंथ क्लास में पढ़ा था, प्रेशर आ गया, टेम्परेचर आ गया, ठीक है। और एक आती है आपकी स्पेसिफिक हीट। मैंने इसलिए आपको वो पहले डेफिनेशन बताई थी बेटा, कई ये बहुत एग्जांपल है, बहुत इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में जो है वो एमसीक्यू में कई बार इनसे एग्जांपल पूछी जाती है कि भाई चार ऑप्शन दे दिए, कौन सा इसमें बेटा एक्सटेंसिव है, कौन सी इंटेंसिव है, तो समझने की थोड़ी कोशिश करो।
अब बेटा स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी जो है वो ये क्या होती है? ये होती है कि one gram of the substance raise the temperature through one degree Celsius. तो ये भी कोई किसी के ऊपर ये अमाउंट पे ऊपर डिपेंड नहीं करती है, इसको हम बोलते हैं स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी। अब ये डेंसिटी, ये प्रेशर, ये तो चीज़ें सारी आपको क्लियर होगी। अब एक छोटी सी बात बेटा और आती है कि कभी भी इन दोनों का जो रेशो होता है, इन दोनों का रेशो बेटा किस किस का, एक्सटेंसिव का, ये देखना एक्सटेंसिव ओवर एक्सटेंसिव, ये हमेशा इंटेंसिव आते हैं, इंटेंसिव प्रॉपर्टी। देखो कैसे, मैंने बेटा अभी आपको क्या बताया, मैंने बोला कि मास जो है ये आपकी एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है, ये मास जो है ये बेटा आपकी एक्सटेंसिव है। अभी आपने पढ़ा वॉल्यूम, वॉल्यूम भी आपका क्या है बेटा, अभी एग्जांपल आपने पढ़ी, और मास और वॉल्यूम क्या होता है बेटा, डेंसिटी। आप बताओ डेंसिटी कौन सी, किसकी एग्जांपल है, इंटेंसिव की एक्सटेंसिव? एक्सटेंसिव। तो ये ध्यान रखना, कुछ क्वेश्चन जो हैं वो आपके इन्हीं से सॉल्व हो जाएँ कि एक्सटेंसिव और एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी जिनकी जो रेशियो है बेटा वो इंटेंसिव आती है। अब नेक्स्ट एक टर्म आती है बेटा स्टेट फंक्शन, स्टेट वेरिएबल या स्टेट फंक्शन आप बोलते हैं इसको। तो ये स्टेट फंक्शन क्या होता है बेटा, ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है ये। अब थर्मोडायनेमिक्स में हमेशा ये स्टेट फंक्शन के बारे में ही आपसे क्वेश्चन जो है फॉरवर्ड होंगे। स्टेट फंक्शन बेटा हम सिंपल से हम बात करते हैं कि ये जो जो जितना भी हमारे सिस्टम में जो चेंज आता है, ठीक है, वो सिर्फ और सिर्फ जो है it depends upon only initial and final state. बेटा ये इनिशियल और फाइनल स्टेट के ऊपर डिपेंड करता है, उसको हम स्टेट फंक्शन बोलते हैं। जैसे हम पढ़ते हैं change in pressure, change in volume, change in temperature, internal energy, ये सारे के सारे जो हैं ये डिपेंड करते हैं बेटा इनिशियल और फाइनल पोजीशन के ऊपर। ये पाथ के ऊपर बिल्कुल भी डिपेंड नहीं करते हैं, इसलिए ये स्टेट फंक्शन होते हैं। जैसे मान लो किसी चीज़ का हम प्रेशर है, जैसे मान लो फर्स्ट स्टेज में पॉइंट यहाँ था, दूसरी स्टेज में जाके ये एक एक इनिशियल पोजीशन है बेटा, ये फाइनल पोजीशन है। तो इसमें क्या होगा, अब ये इस तरीके से चेंज हो या इस तरीके से चेंज हो, ये पाथ वन है, ये पाथ टू है, अब ए में है, बी में है। अब हम देखेंगे चेंज इन प्रेशर बेटा कैसे किस कितना हुआ, इनिशियली पे कितना था और फाइनल पे कितना, that is change in pressure. बाकी हमें ये नहीं पता कि इस साइड से चेंज हुआ, इस साइड से चेंज हुआ, ये थोड़ा ना देखना है।
चेंज इन वॉल्यूम, यहाँ वॉल्यूम we one है, यहाँ we to है, तो हम बोलेंगे चेंज इन वॉल्यूम कितना टोटल चेंज होगा, आप बोलोगे sir V two minus V one. Change in pressure की हम बात करेंगे, आप बोलोगे sir P two minus P one, change in pressure, change in volume, ये सारी की सारी चीज़ें स्टेट फंक्शन है। अब आप सोचोगे कि तो सर फिर पाथ डिपेंडेंट क्या हुआ? पाथ डिपेंडेंट की भी आपको एग्जांपल देते हैं। पाथ डिपेंडेंट है जैसे बेटा वर्क, वर्क जो है वो आपका हीट है, जैसे वर्क है, वर्क पाथ डिपेंडेंट है। फिर किस तरीके से आ रहा है ये, आप इस साइड से गए हैं तो हो सकता है इस साइड में ज़्यादा वर्क करना पड़ा हो, आपका जो पाथ है वो किस तरीके का हो, तो ये, ये जो वर्क डन है ये आपका पाथ के ऊपर डिपेंड करता है, ये पाथ डिपेंडेंट है। और जो चीज़ें सिर्फ इनिशियल और फाइनल के ऊपर डिपेंड करती हैं वो आपकी स्टेट फंक्शंस आती हैं। अब एक बात, एक क्वेश्चन पूछते हैं बेटा, साइक्लिक प्रोसेस, साइक्लिक प्रोसेस है तो जितने भी साइक्लिक प्रोसेस में बेटा जितने भी आपके स्टेट फंक्शन हैं वो सारे के सारे ज़ीरो होते हैं। और जो पाथ डिपेंडेंट हैं, जो पाथ के ऊपर चीज़ें डिपेंड करती हैं, वो नॉट इक्वल टू ज़ीरो। इसका मतलब जो हीट है वो ज़ीरो नहीं हो सकती, वर्क डन है वो ज़ीरो नहीं हो सकता किसी भी साइक्लिक प्रोसेस में। साइक्लिक प्रोसेस क्या है, जैसे मान लो कोई ऑब्जेक्ट जो है वो यहाँ से स्टार्ट हुआ, ए टू बी गया, बी टू सी आया, यहाँ आया, ए आ गया, ए बी सी डी, यहाँ से स्टार्ट हुआ, ये, ये गया। अब बेटा इसमें है हीट, यहाँ तो हम ठीक है जितनी भी चीज़ें सारी हम चेंज इन प्रेशर की हम बात करेंगे, किसी भी चीज़ पे हम बात करें, ए पे इनिशियल यहाँ पर इस पॉइंट से यहीं आके गया तो कितना हुआ, हम वही बोलेंगे वो फाइनल माइनस इनिशियल यहीं, यहीं रुका है आके। लेकिन हीट की बात करेंगे, अरे फ्लो किया है हीट, इसने तो हीट ने तो पाथ फॉलो किया, यहाँ से यहाँ तक गई, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक, तो टोटल हीट तो है, हीट चेंज नहीं होगी, हीट जीरो नहीं हो सकती टोटल। वर्क डन भी किया, ए टू बी कुछ वर्क डन किया, बी टू सी किया, सी टू डी किया, फिर डी टू ए किया है। तो साइक्लिक प्रोसेस में वर्क डन जो है वो नॉट इक्वल टू ज़ीरो है, क्यू जो है वो नॉट इक्वल टू ज़ीरो है, बाकी जितने भी स्टेट फंक्शंस हैं वो सारे के सारे आपके ज़ीरो होते हैं। तो I hope आज आपका ये फर्स्ट लेक्चर जो है ये thermodynamics का बेटा आपको समझ आया होगा। इसके बाद आपका एक और छोटी सी चीज़ें हैं, तीन चार चीज़ें हैं साइक्लिक thermodynamics आपके कुछ प्रोसेसेस हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है वो भी, और सिंपल से प्रोसेस हैं बेटा, वो भी आज हम कर ही लेते हैं। इनको हम बोलते हैं thermodynamics प्रोसेस। प्रोसेस क्या चीज़ होती है बेटा, जिस चीज़ में कुछ चेंजेस आ रही है वो प्रोसेस है। तो फर्स्ट वन इज आइसोथर्मल।
आइसोथर्मल प्रोसेस। बेटा आइसोथर्मल प्रोसेस कौन से होते हैं? सिंपल सी बात है, जो कांस्टेंट टेम्परेचर पे आते हैं। सेकंड आते हैं बेटा <clears throat> आइसोकोरिक, जिनमें टेम्परे जिनमें वॉल्यूम कांस्टेंट होता है बेटा। थर्ड आते हैं आइसोबैरिक, जिनमें प्रेशर कांस्टेंट होता है, प्रेशर कांस्टेंट है। और फोर्थ आते हैं बेटा एडियाबैटिक, जिनमें हीट जो है वो एंटर और लूज नहीं कर सकती। तो ये तो सिंपल सी डेफिनेशन है, लेकिन इसकी मेन बात आती है ग्राफिकली रिप्रेजेंटेशन करनी हो, आपसे पूछा जाए कि ग्राफिकली रिप्रेजेंटेशन करो, ये वॉल्यूम है बेटा, यहाँ प्रेशर है। अब आपसे पूछा गया है ग्राफिकली रिप्रेजेंटेशन करनी है तो क्या आएगा बेटा, प्रेशर। तो ये चीज़ क्या है, यहाँ प्रेशर इस साइड में ले रहे हैं, तो यहाँ पर क्या होगा, ये कांस्टेंट प्रेशर पे होगा, ग्राफ इसका क्या होगा बेटा, ये होगा आइसोबैरिक। आइसोथर्मल, ये आइसोथर्मल होगा, ये आइसोथर्मल है, टेम्परेचर तो कांस्टेंट है लेकिन बाकी चीज़ें तो चेंज होंगी। फिर आपसे पूछा जाएगा आइसोकोरिक, अब वॉल्यूम कांस्टेंट है तो ये आइसोकोरिक होगा प्रेशर वर्सेस वॉल्यूम ग्राफ में। और एडियाबैटिक की बात करेंगे, ये जो ग्राफ होगा बेटा ये एडियाबैटिक का होगा। अब कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं, ये दिया नहीं होगा, ऐसे ग्राफिकल दिया होगा और कहा होगा ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, इसमें वन टू थ्री में ढूंढो एडियाबैटिक कौन सा। तो बेटा एडियाबैटिक में ये होगा जिसका कि जो आपका स्लोप है ये बिल्कुल शार्प है, एकदम से फॉल कर रहा है नीचे ऐसे, इसका स्लोप जो है देखिए किस तरीके से है, और ये थोड़ा सा वाइड है, ज़्यादा टाइम ले रहा है, तो जो बिल्कुल शार्प टाइम में फॉल कर रहा है बेटा वो एडियाबैटिक है। और बाकी तो आपको पता है आइसोथर्मल आइसोबैरिक है तो प्रेशर कांस्टेंट है, वॉल्यूम कांस्टेंट है, तो इस तरीके से आएगा प्रेशर का। लेकिन दोनों को ध्यान रखना, आइसोथर्मल में थोड़ा सा ग्राफ इस तरीके से होता है, लेकिन जो एडियाबैटिक है वो एकदम से शार्पली जो है वो इंक्रीज करता है, यहाँ पे फॉल करता है जैसे। तो आई आई होप सो बेटा आज का thermodynamics का आपका जो फर्स्ट पार्ट था ये आपको समझ आया होगा। सेकंड मैं आपको करवाऊंगा, कल करवाऊंगा हीट एनर्जी, इंटरनल एनर्जी कैसे है। गुड बाय बेटा।